पाठ चार, पर्यावरण। पाठ प्रस्थान। हम अपने पर्यावरण को लेकर असावधान रहते हैं। प्रदूषण घटाने के बजाय उसे बढ़ाते रहते हैं। हमारे अंदर जागरूकता की कमी है। प्रस्तुत एकांकी में लेखिका ने छात्रों को पर्यावरण का महत्व समझाया है। Good morning ma'am. Good morning students, sit down. अरे वाह, आज तो रोहन का जन्मदिन है। हमें रोहन को जन्मदिन की बधाई देनी चाहिए। सभी एक साथ मिलकर बर्थडे गीत गाते हैं। <laughs> Thank you ma'am. Rohan, आज जन्मदिन पर तुमको बहुत सी बधाइयाँ और अनेक उपहार भी मिलेंगे, जिससे तुम्हें अपार प्रसन्नता भी होगी। <laughs> जी मैम, जब हर किसी से जन्मदिन की बधाई मिलती है तो मेरी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता। ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा, एक बात बताओ, आज तुमने अपना जन्मदिन किस तरह मनाने की योजना बनाई है? अब कुछ खास नहीं, गत वर्षों की तरह आज भी पहले मम्मी पापा के साथ आश्रम जाऊंगा, फिर अपने कुछ दोस्तों के साथ ही जन्मदिन मनाने वाला हूँ। कुछ विशेष नहीं। रोहन के आश्रम जाने वाली बात सुन शिक्षिका अपनी खुशी जाहिर करते हुए, हाँ, ये तो बहुत खुशी की बात है। रोहन, तुम अपने जन्मदिन की खुशियों में अनाथ और बेसहारा लोगों को भी शामिल करते हो। तुम्हारे माता-पिता ने तुम्हें अच्छे संस्कार दिए हैं। मगर बच्चों, हमारा जन्मदिन हम सभी के लिए बहुत खास होता है, इसलिए हमें इस दिन पर कुछ खास काम करना चाहिए जो हमारे लिए एवं हमारे पर्यावरण के लिए लाभकारी हो। वो कैसे मैम? हम्म, धरा का तापमान बढ़ता ही जा रहा है। पृथ्वी की सुंदरता एवं मनमोहकता कहीं लुप्त हो रही है। धरती पर जल की शुद्धता धीरे-धीरे नष्ट हो रही है। परंतु मैम, ये प्रदूषण है क्या? प्लीज हमें समझाओ ना। जब धरती की वायु दूषित हो जाती है तो उसे प्रदूषण कहते हैं। आप जानते हो बच्चों, पहले हमारी पृथ्वी हरी भरी थी। पेड़ पौधे हमें शुद्ध वायु के रूप में ऑक्सीजन प्रदान करते थे। इन पेड़ पौधों से शुद्ध फल, सब्जियां आदि प्राप्त होते थे। मगर मनुष्य ने इन पेड़ पौधों की अंधाधुंध कटाई कर पूरा वातावरण प्रदूषित कर दिया।
मैम, मैंने तो किसी को पेड़ काटते नहीं देखा। शंकित सा मुंह बनाते हुए, मेरे दादाजी और पापा भी पेड़ नहीं काटते तो। धीरू की बात सुनकर सब हंसने लगते हैं। धीरू, तुम भी ना। मैम, आप बताइए ना, आखिर मनुष्य ने वृक्षों की कटाई क्यों की? धीरू, यह वृक्ष आपके दादाजी या पापा ने नहीं काटे, बल्कि उन मनुष्यों ने काटे हैं जो खुदगर्ज थे। अपने स्वार्थ के लिए उन्होंने पेड़ काटना शुरू किया, जिससे वे आवास की समस्या का हल पा सकें तथा व्यवसाय के लिए कारखानों का निर्माण कर सकें। मैम, आखिर मनुष्य की इस नादानी का क्या परिणाम होगा? हम्म, बहुत ही अच्छा प्रश्न किया है तुमने। मानव यही सोचता है कि उसकी इन नादानियों का कोई दुष्परिणाम नहीं होगा, मगर वो इस बात से अनजान है कि शुद्ध वायु और शुद्ध जल के बिना उसका जीवन असंभव है। वृक्षों के काटने पर ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगी? वृक्ष नहीं होंगे तो वर्षा कैसे होगी? मैम, विज्ञान बहुत तरक्की कर चुका है, इसलिए गर्मी दूर भगाने के लिए हमारे पास एसी, कूलर, पंखे आदि हैं, तो फिर कैसी चिंता? नहीं मेरे प्यारे बच्चों, इनके भी दुष्परिणाम हैं। ओजोन परत में छिद्र हो गए हैं। हम्म, हाँ मैडम, मैं समझ गया। मेरे जन्मदिन के अवसर पर कुछ खास करने से आपका क्या तात्पर्य था। मैं आज ही एक पौधा लगाऊंगा और उसका पूरा पूरा ध्यान रखूंगा। वृक्ष होंगे तो ही हमारा जीवन सक्षम है। मैडम, हम आज से वृक्ष काटने वालों का विरोध करेंगे तथा अपने विद्यालय में भी अन्य छात्रों को प्रकृति और वृक्षों के महत्व से अवगत कराएंगे। हम सभी प्रण लेते हैं कि अपने हर जन्मदिन पर एक वृक्ष अवश्य लगाएंगे और वृक्षों की रक्षा भी करेंगे। हमने सीखा पर्यावरण बचाना, वृक्षों का महत्व, प्रकृति के प्रति लगाव।